जिदने भी guess work लगते हैं mcq question को solve करने के लिए ये जानते हैं कि mcq question में ये stem हो गई और stem के बाद उसके जो option होते हैं ये ओके ये option होते हैं कई बार option जो है numerical होते हैं number होते हैं जहां पर number नहीं होता है वहां पर ये trick apply होना है digital value पर ये apply normally नहीं होता extreme case में वहां भी हो सकता है दूसरा के जहां meaning है definition है वहां ये बहुत ज्यादा apply होगा तीसरा के हमने ये देखना है चार option में से ये जो trick apply करेंगे क्या उसको इस category में कैसे identify करना है कि इस category क्या ये trick लगा देना है कि इस category की नहीं है इस वीडियो में ये learn करेंगे option जो trick उसका नाम है rule no 7 है total 12, 13, 14 मेरे पास rule ऐसे हैं तो आपके B.Ed का यहां पर apply किस पर करना है आप B.Ed entrance test की बात कर रहे हो उसकी त्यारी कर रहे हो गुनाने दिव यूनिवस्टी द्वारा लिए गए 2022 के entrance test का analysis करके उन में से कितने पर ये apply हुआ है और easily आप कितने gain बिना पड़े बिना reasoning के कितने gain कर सकते थे reasoning के बिना नहीं कहना चाहिए थोड़ी बहुत reasoning हमेशा ही चाहिए चाहिए होती है तो उसका analysis करती है एक बात ये समझ लें सबसे पहले कि जो length of tail है उसको मैंने divide किया है अगर ये complex लगे तो इसको हटा देंगे लेकिन बड़ा असान है सबसे पहले ऐसे question होते हैं जिनका one word होता है एक शबद होता है उसको long tail वाला rule apply नहीं होगा उसको इस category में रखना है नहीं है लंबी पूँच वाले विकल्प दिया किसमा types of long tail ये लंबी पूँच वाला नहीं है लंबी पूँच वाला जो एक है slide सी थोड़ी सी लंबी पूँच है ठीक तो क्या उसको वहां पर apply करेंगे मेरे खेल में साथ साथ में हमें देखते जाना चाहिए अब यह देखिए यह यहां पर यह digital है numerical है यहां पर कौन से नुकते apply होंगे नीचे link दिया गया होगा 23 question ऐसे 2022 में से identify मैंने किया है यहां पर अगर digital value है तो वो नुकता apply होगा middle term का लेकिन middle term का नुकता कैसे apply होना है वो वीडियो देखना पड़ेगा 23 में से 22 पर apply हुआ है तो easily आप राइटा answer पर पहुँच सकते हो इवन उस नुकते में आपको यह जो stem है question भी नहीं read करना पड़ता लेकिन असल में read भी कीजिए और उस नुकते को apply करके reasoning करके फिर right answer के पास पहुँचिए यहां पर one word यह digital है नहीं apply होगा यह one word जा two word है यह long tail में नहीं आते one word है long tail में नहीं आते long tail में नहीं आ रहे यह सारे ही जो है वो digital वाले आ रहे है one word है तो यह simple बात है कि जहां पर एक जैसी phrase है गुरू राम दास जी गुरू नानक देव जी गुरू अरजन देव जी गुरू अंगत देव जी चार word चार word चार word चार word यहां पर कोई apply नहीं होगा यह कोई apply होने अब slightly ध्यान से देखना है शायद मैं मैंने plan भी नहीं किया था long tail के लिए एक नुक्ता और दिमाग में आया है कि word की counting करनी है meaningful word की counting कितनी है meaningful word की यहां पर दो है यहां पर दो है यहां पर दो है यहां पर दो है यहां पर थीन है बाहे चांस शिव कुमार बटालवी he is right answer very very यहां यह कैसे हो सकता है आप कैसे यह pure irrational thought है नुक्ता है लेकिन irrational pure पूरा नहीं हो सकता कारण क्या है कि यह अगर किसी ने जिसने भी paper setter ने यह डाला है उसन की mind में कुछ प्रेफरेंस होती है प्रेफरेंस प्रेफरेंस होती है वो प्रेफर हम क्या करते हैं हम शौर्ट को प्रेफर करते हैं शौर्ट को के मैं जल्दी शौर्ट जल्दी काम निप्टा दूँ इस tendency की कारण जो right answer शिव कुमार बटालवी था और बाकी हो सकते हैं उस tendency में चे छोटे वाले option बाहर आ गए हो हाला कि इसमें यह मैंने जो identify किया है उसमें यह question नहीं था देखिए यहां भी यह नुकता apply हो गया अगर कुछ भी नहीं है तो यह नुकता apply कर सकते हो दूसरे एक नुकते के combination apply कर सकते हो A और B का जाए B और C ज्यादा होता है उसका video different होगा ABCD वाला video वो आ जाएगा सारी तो वीडियो पता नहीं निकलेंगे के नहीं तो यह short tendency होती है दूसरा क्या होता है कारण क्या है के long tail वाला right क्यों हो जाता है कारण क्या है दूसरे एक तो यह tendency होगी number 2 पर एक हो गया दूसरा number यहां पर है कि जो एक pressure है इनके दिमाग पर एक pressure है pressure कौन सा है कि इनका जो MCQ है challenge ना हो जाए normally हम challenge कर सकते हैं हमारी key display होती है सभी देख सकते है books देखके compare करके challenge किया जा सकता है तो जिसका उत्तर expert का challenge हो गया it means उसकी self esteem status down हो जाएगा यह इनके मन में है तो अगर यह challenge होता है तो इनकी tendency क्या रहेगी 100% जिस option को मैं right कहना चाहता हूँ वो 100% right रहे वो 100% right करने के लिए वो normally कुछ words जा word एक word जा दो word एंड करके जा उसमें sentence में add करके इस correct option में उसको डाल दते हैं जिससे कारण वो लंबी हो जाती है तीसरा कारण क्या होता है कि जब question यह डाला जाता है उसकी option एक लिख लिए यह भी right answer है उसके बाद यह वाली tendency तो normally फिर आती है कि यार वो जल्दी जल्दी अपना दो उसको compare नहीं किया जाता है तो हो जाता है चौथा जब कोई meaning meaning और definition का question है तो यह rule बहुत अच्छा अपलाई किया जा सकता है अब देखते हैं कि हमारे जो question है previous year के वहां कहां कहां apply हो सकता है यह तो हम यह देख रहे थे अभी कि क्या यह देखिए चन्नई सूपर किंग्स हाना यह तीन है पंजाब गुजराथ टाइटन बाइचांस श्याद आंसर भी यही है लेकिन इसको मैंने long मैं यह समझाने यहां आया था कि इसको मैंने slight long में रखा है और slight long में probability right answer होने की कम हो जाती है अगर उसकी 90 परसंट या 95 परसंट मान लो होती है तो इसकी probability जो है 40 परसंट रह जाएगी तो इसको अगर कोई नहीं बचा तो इसको apply कर लो medium tail आ गए दरिम्यानी पूश और extreme pools मैंने इसको ऐसे भी convert किया है कि एक तो clear long tail है और एक unclear या vague long tail है तो उसके उत्तर भी देख लेते हैं इन में से clear और unclear कौन से हैं ये वाला ये वाला long tail में नहीं है जल्दी से देख के बता रहा हूं power its mind okay challenging youth power for nation building अब ध्यान से जल्दी देखना इसमें word कम है हना इसको reject किया जा सकता है वैसे ही apply कर रहा हूं देखते ठीक निकलता है एक दो तीन चार पांच इसको reject किया जा सकता है it's all in the mind पांच है इसके बराबर है और ये middle में आ रही है और एक दो तीन चार पांच छी ये आ रहा है ये long tail बन रही है तो right answer में ख्यार में ये है तो इतनी probability है कि दो को delete करके वहां आ रहे हो पर इसको भी apply मैंने जो बताने हैं बिल्कुल यहां पर apply होगा वो आगे आ रहे हैं अभी यह 10% probability यह भी रहती है जहां पेपर सेटर अच्छा है तो वो कई बार short वाला इसलिए क्या consider करना है middle term वाला जो digital पर apply हो रहा है quantitative पर यहां पर qualitative पर apply हो रहा है qualitative में दोनों extreme को focus करना है यहां यार अभी यह बना है नुकता लिखके अभी यहां बताता हूं पता नहीं आपको clear हुआ के नहीं माल लीजिए यह mcq question है mcq question आते हैं जहां पर बिल्कुल right answer easily मिलेंगे को mcq question में एक हो गया यह अभी आया मेरे मन में कि क्वांटिटेटिव क्यों टी डाला है मतलब क्वांटिटेटिव नंबर में है थीन चार पांच तीन सो ब्यासी श्यासी स्थास ऐसे कुछ भी तो यह qualitative हाना जो language में है sentence में है यहां quantitative है वहां rule कौन सा apply जहा हो रहा है mid term का उसका नीचे वीडियो दिया गया है वो देख सकते हो वो मैंने 23 question identify किये थे 150 में से यहां पर mid का apply हुआ और 123 में से 22 question solve हो रहे है nearly solve हो रहे है तो qualitative में क्या है यहां पर middle term और extreme को extreme को avoid करना था यहां पर extreme को use करना है बिल्कुल उल्टा extreme क्या है जहां तो short सबसे shorty tail वाला और सबसे लंबी वाला middle वाले जहां कोई gas बाकी नहीं लग रहा तो इन में से क्या है कि जहां qualitative answer है sentence में आप पर answer है 90% probability जहां clear long answer है वो ठीक होने की है तो अब check करने लगे हैं क्या ऐसा सच में होता है फिर दुबारा से अच्छा यह मैंने question निकाले हैं यहां पर देख लेते हैं यह हो गया example yes the president of India is elected देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि guess लगा रहे हैं यह red line है it means यहां पर long tail clear यह clear वाला long tail नहीं है ऐसी example निकाली है एक तो एक शब्द वाले थे एक तीन शब्द वाले भी थे उनको ब्राबर थे वह long बेशक अगर दस शब्द वाले भी हैं लेकिन वह ब्राबर हैं ऐसे दस दस शब्द हैं चारो option ऐसे ब्राबर हैं तो long tail जो है वह apply नहीं होगा यहां पर क्योंकि एक टेल जो है सबसे इतनी यह रही ओके दूसरी टेल जो है वह बड़ी जा रही है तीसरी भी यह बड़ी जा रही है चौथी वी यह बड़ी जा रही है लगबग यह तीन ब्राबर हैं ऐसी हालत में भी long tail generally apply नहीं होता क्योंकि answer की probability most 90% इन option में पड़ी होती है पर देखो फिर भी इतना तो guide कर गया ना कि shortest जो है वो probability उसकी कम है बहुत कम cases में shortest वाला ठीक होता है तो जहां पर इतने word लिखने पड़े हैं यह मैंने question भी वहां solve किया था फिर आप tag word identify कर सकते हो है जैसे elective member tag word था और right answer में पहुंच गया कि इसमें है right answer और reasoning apply कि इसका apply करने का धंग फिर क्या हुआ पहले तो tail देखी एक यह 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 चोटी बड़ी पर यहां पर reasoning करनी है are for reasoning सोचना है कि वो ठीक हो सकता है फिर उसको apply करना है अगली बात कहां पर apply होना है यह repeat भी बाद में हो जाएगी question normally English में बनते हैं Hindi जब पंजाबी में नहीं बनत इंग्लिश में बनके translate होते हैं कई बार होता है कि पंजाबी में वो word बहुत बड़ा-बड़ा होता है that is why वहां पर यह long tail बन जाएगी और यहां पर वो short होगी तो आपने apply कहां करना है यह नुकता English English को देखना है English ठीक है that is why यहां focus करेंगे इस इसको avoid करेंगे पंजाबी हिंदी पंजाबी हिंदी में अगर long है तो उसको long नहीं समझना इंग्लिश वाले को ही long समझना है तो यह reject होगी next और देखते हैं AMP वद्या यह भी not long tail इसमें आ रहा है क्यों क्योंकि एक tail इतनी है तूसरी यहां से लेकर यहां तक है तीसरी यहां तक है चौथी यहां तक है unclear बन रहा है हो सकता है यह थोड़ी से long tail यहां पर दिखाई दे इसको vague में रख रहे हैं clear long tail नहीं है clear long tail पता क्या होती है normally बहु clear होगा यह मैंने बताया कि यहां पर unclear है यहां पर probability right answer मिलने की कम हो जाती है तो यहां पर reasoning जब बाकी नुकते आप apply करो गे अब देखते हैं अगले जो answer मिल रहे हैं यह हो गया यह दो हो गया यह रहा है अब यह क्या है less clear long answer okay थोड़ा vague है लेकिन उसमें है आता है कौन सा ह यह वाला keep student check or control check or control okay collect additional funds for remedial teaching हाना यह दिखा यह रहा involve parents in the improvement of school functioning meaningful word इसमें बहुत ज्यादा आ अगला नुकता क्या है कि words जो गिंती देखनी है length देखनी है एक तो शरीर देख लिया एक देखा शरीर करके बीच में meaningful word कितने है इसमें ज्यादा है तीसरा यहां पर tag word साफ दिखाता है improvement improvement जो word है इसका right answer दिखा रहा है इसलिए tag word इससे ज्यादा useful है जब वो apply ना हो तो apply कर सकते हो यह नहीं तो दोनों को मिला के share understanding of a problem faced by school तो यहां पर right answer यह long term है लेकिन यह less clear था थोड़ा वेग था लेकिन apply हो रहा है apply कैसे किया हमने साथ में tag word को identify करके जिस पर अलग से वीडियो आई हुई है next यह clear long tail पर अब पहुंचे हैं वो कौन सा है इसमें यह नहीं है बिलकुल बिलकुल सेम है बिलकुल बिलकुल सेम है यहां पर यह right of constitutional remedies against exploitation यहां words बहुत ज्यादा है right to freedom speech and expression यह right है यहां पर ज्यादा आप कर सकते हो इसको तो मैंने वैसे भी समझाया था ना उस वीडियो में कि nine मुझे ऐसे लगता है कि एक बंदा है और कैसे बोल रहा है तो speaking से related है तो यह knowledge होगी यह strategy की knowledge को routine आपने दमाग में कैसे रखना है यहां पर यह clear में आ रहा है जो कौन सा है यह वला नहीं यह वला है यह देखिए यह क्योंकि इतना है और फिर छोटा सा है फिर इतना है फिर इतना है फिर इतना है ठीक तो इसको हम long tail में लगबग नह शामिल कर रहे है क्योंकि इसकी length 1 2 3 6 7 8 9 10 10 वर इसमें है इसमें हैं इसमें 3 वर्ड हैं एक दो 3 4 5 5 इसमें है और तीन इसमें है तो ये quantitative measurement भी हो गई तो ये direct clear apply हो रहा है और right answer इसका long tail वाला ही है तो जहाँ clear long tail है आपकी बाकी strategies काम नहीं कर रही तो वहाँ आप apply कर सकते हो बाकी के नुक्ते भी साथ बलाओंगा येलो है तो थोड़ा सा ये बिल्कुल different है ये क्यों select किया मैंने आपके 2022 का गुर्णानक देव यूनिवस्टी के ही ये question है अच्छा यहाँ पर yellow mean के ये थोड़ा सा वीग है green mean के clear है less clear long tail but with meaning मैंने ये कहा था अगर question mcq जो है meaning से related है definition से related है तो probability of long tail की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है ये analysis मेरा कह रहा है मैं भी ग mean क्या है हाना तो इस meaning में that is why मैंने इसको शामिल किया कि meaning पूछा है या long tail पर focus करते हैं तो मैंने क्या किया long tail पर focus किया long tail पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, यहां साथ आ रहे हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, यह भी साथ आ रहे हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, यह देखे, साथ साथ आ रहे हैं, इन में से meaningful कौन सा है, अब meaningful यादा देखे, साथ साथ आ रहे हैं, लेंथ श्रीर इसका बड़ा है इसको प्रैफर थोड़ा से ज्यादा करना है यूज टीचिंग एड़ एंड इन क्लास्रूम और यह जो कॉशन पूछा गया है यह बिल्कुल रेलेवेंट टीचिंग एड़ टीचिंग से रिलेटेड बनता है कॉमप्री एंसे बन रहा है इसको चूज कर रहे हैं क्या किया मैंने यह लांग टेल नहीं था क्योंकि मीनिंग पर था इसलिए जो दिखने में लांग थी उस पर फोकस किया नमबर एक उसके बाद उस पर reason किया reason यार ये ठीक होने की संभावना क्यों ज्यादा होगी क्योंकि ये comprehensive है बाकियों के ज्यादा से compare करके हाना एक diagram यूज करना teaching aids बहुत सारी वो यूज करना सिर्फ ज्यादा बोलना ना ज्यादा बोलना तो ये वली जो है meaningless ही है that is why यहाँ पर right answer मिल गया और long tail ने direct help की मिरी next में clear help हो रही है हमारे पास ये one word है long tail में नहीं आता next है ये ये वला longest longest कौन सी ये साफ दिखाई दे रही है ये देखिए ये देखिए अब यहाँ पर अगर सिर्फ cause भी लिख देते ये दो लेकिन इस option में persistent learning problems ये पहले बताया है मैंने during instruction हर वर्ड हर वर्ड इसके answer को diagnostic evaluation को support कर रहा है तो इतने ये अगर ना भी डालते दो तेन शबद तो भी ये right answer रहना था लेकिन examiner ने अपने question को क्योंकि UGC से उठाया गया है मैंने बार-बार कहा है अगर जल्दी करनी है मैं कोशिश करता हूं बाकी भी mcq बना दता हूं जो most repeated टॉप repeated वाली वीडियोस है ना उनको देख लो अगर teaching potential का और पहले paper 60 question first में से उन्हें में से ही आ रहे हैं सीदे ये साथ में उसके thinking exercise भी की हुई है तो ये right answer हो अगर कुछ नहीं बचा तो लॉंग टर पर प्लस रीजनिंग कर सकते हैं मैंने कहां किया मैंने पास 10 word डालते तो ठीक हो जाना था एक word डालते मैं ये question बनाता तो मैं सिर्फ interest डालता ये वाला नहीं डालता उससे इसकी length कम हो जानी थी और मैंने classroom यह activity एक word कार देना था करके इसके ब्राबर ले आना था फिर ये question better difficult और discrimination powers की बढ़ जानी थी अब उसने अपने fear ये pressure के कारण interest भी add कर दिया attention भी add कर दिया and बीच में लगा लंबा हो गया और classroom activities ये दो वर्ड ले लिए एक लिया जा सकता था that is why ये right answer हो गया आगे है ये कौन सा नहीं ये नहीं होगा कौन सा ये वला you have a class which is very heterogeneous ये 2022 का सबसे 2022 का सबसे longest टेल वाला ये देखिए तीन को इतनी टेल है इतनी टेल है ये देखिए एक दो गुना तीन गुना अधिक टेल है ये ओके सो क्यों problem ऐसी है उसकी explanation right करने के लिए उसको explain करना पड़ा justify करना पड़ा right answer सीधा यही है देखिए stem पड़े ही नहीं रहे पिछले वीडियो में जो middle term वाली से उसमें भी stem पड़े ही नहीं रहे पर मैं यह कह रहा हूँ कि इस पहला step यह है कि आपने शरीर से वहां भी शरीर को order में किया यहां पर extreme को use किया वहां पर extreme को avoid किया तो यह जो है उसके बाद reasoning की और right answer में पहुंच गए अगर वक्त है ही नहीं फिर सीधा ही ठोक दो बस okay यह English में सबसे ज्यादा apply हो रहा है पंजाबी में English में लेकिन 2022 के English में ज्यादा example मिलने की संभावना थी उतनी मिली नहीं है कारण क्या है कारण यह है कि दूसरे question जो अच्छे higher वाले हैं वहां से question उठाए गये हैं अब यह meaning वाले है इडियम वाला लेकिन यह वे नहीं long tail में नहीं आ रहा बराबबर लग हैं सबीं यह long में नहीं आ रहा Correct वह वह यह कितने कम है यह जयादा यह से ज्यादा होगए यह कम है तो यह वाले टेल कितनी लंबी हो गई है next वाले टूे वरड्स हैं नहीं हो काATA अपलाई इधर भी थ्री थी वर्ड है नहीं होगा अपलाई तो यह एक ध्यान में बात रखने के यहां पर जो शॉटस टेल है वो राइट अंस निकलिया जैसे पिछले वीडियो में चलो वह उसकी अभी वात क्या करनी तो शॉटस को 10% कई बार वेटेस दे देनी चाहिए य यह डाउट कर लेना चाहिए शॉटस भी हो सकता है यहां पर मिडल को ज्यादा आप वाइड कर रहे हैं कोशिश कर रहे हैं अगर कोई और नुकता नहीं बचता तो और क्या है कहां यह हो गए यह रहा पंजाबी में क्या है यह नहीं है यह वाला नहीं है यह वाला नहीं है लॉंग टेल यह हो सकते हैं यह देखिए क्यों है क्योंकि जेट था पुत्तर सब तो छोटा पुत्तर तो ज्यादा कहाई जेट थे महीने विच जनम लैन वाला पुत्तर कर विच जनम लैन वाला पहला पुत्तर यह दो यह दो जो हैं लंबी टेल हैं ये बहुत कम example ऐसी मिलती है otherwise heterogeneous है सभी order में लग सकती है सबसे चोटी दूसरे नमबर तीसरे नमबर सबसे बड़ी तो यहां पर ब्राबर है तो right answer इनमें ही छुपा होना चाहिए तो क्योंकि इसके कभी भी word जो होते हैं जाते उसका दूसरी strategy क्या है उसका वो literary शाब्दिक अर्थ नहीं बीच में कभी भी आता है यहां जेठ है यहां जेठा है mostly literature में उस में वर्ड का वही शब्द के सा meaning नहीं होता वो symbolic meaning होते है तो that is why हसी को यहां पर यह logic apply करके prefer किया जाएगा long tail ने help यहां कर दी है मेरी खेल में हो गए एक और देख लेते हैं इसमें है कोई नहीं इसमें नहीं इसको नहीं consider करना की long tail है अच्छा मैंने कहा था English तो यह पंजाबी में क्यों कर रहे हैं याद रखना है जहां bilingual है bilingual दो भाशाएं है उन भाशाओं में English को की long tail देखनी है अगर एक भाशा वाला भाशा का पेपर है तो वही भाशा की long tail देखनी है क्यों क्योंकि वो translate नहीं हुई हाना व्याकरन की है इसको क्यों शामिल किया क्योंकि यह meaning पूछा गया है क्या है definition क्या है हाना तो सिखन पाशा सिखन दा सादन शुद्ध पाशा लिखन दी कला पाशा पिच्छे कारश शील नियम प्रबंद तो यह long दिखाई दे रहा है इसको right answer लगाएंगे अगर add or करना है तो नियम प्रबंद इसका जो tag word है इसको identify करने में help कर रहा है तो यह example 2022 में मिली जो long tail की थी यह कम क्यों हो गई यह बहुत जानना बहुत जरूरी है यह कम इसलिए हो गई 150 question का analysis करके यह रखी है और भी दो चर मिल जाएंगी ऐसी बात नहीं है 150 question का analysis किया है तो 150 question में से कम से कम वो जो वीडियो में ने डाले हैं उनमें से 20-25 question exact analysis में से उठाए गए हैं और वो अच्छे exam में से उठाएं गए हैं जैसे UGC के paper वो अच्छे paper setter होते हैं वो long tail को थोड़ा avoid करते हैं लेकिन 2017 का उननी का paper अगर आप देखो तो long tail की example बहुत ज्यादा इवन P.S.T.T. में C.T. में long tail की जो मिलती है example बहुत ज्यादा लेकिन उसको reasoning के साथ plus और नुक्तों से combine करके उसको समझना चाहिए ये बात बहुत ज्यादा ज़रूरी है अब ये देख लें कि इसको apply कैसे करना है कहां करना है कहां नहीं करना है ये रहा ओके जहां factual information है precaution don't use when the options are factual है नहीं करना one word है नहीं करना date है वहाँ पर middle term करना है ये नहीं करना यहां name है कोई name किसी का बहुत से ये वो बड़ा बहुत हो सकता है वहां नहीं करना memory based question है नहीं करना numerical है quantitative है वहां नहीं करना कहां करना है यह बेशक शोड़ दो यहां पर वो middle term वाला करना है और यहां पर करना कहां है जहां पर कब करना है आपने एक और थी यार यहां पर बनाई हुई यह रही यहां पर इन statement sentence more than 3 और 4 शबसे ज्यादा है और उनकी length unequal है बराबर नहीं है वहां यूज होगा यह बहुत ज्यादा important है बहुत ज्यादा यहां meaning definition यहां जैसे idioms है महावरे हैं शबत के अर्थ हैं ऐसे कुछ पूछे गए हैं हना कई भर paragraph जो है paragraph में meaning इसका meaning क्या है वह बड़ी long use हुई होती है हना तो with reasoning थोड़ी सी जां with plus कर लिजिए और strategy for example a b c d strategy है next video में नीचे link दे दूंगा वह use होनी है जिसमें कहा जाता b c ज्यादा होती है लेकिन यह उनकी knowledge है हम गुर्णानक दिव university का analysis via dentist test का करेंगे तो क्या ऐसा पाते हैं यह आपको बताऊंगा अगर नहीं पाते तो इसको wide करेंगे no or less mental ability mental ability में यह long tail वाला नहीं use होता यह ज्यादा अधर डाल सकते हैं इसको mental ability में नहीं होता मैं question is bilingual prefer guess in English यह बात हो चुकी है पहले भी हाना अगर single language है तो उस language में हिंदी का पर है हिंदी वो देखो गई पंजाबी का पंजाबी में देखो गई इन beard interest test relatively less number of long and tail were found due to question from UGC और higher level हाना फिर भी ना मिलते हुए भी हमें कम से कम साथ आठ ऐसी साथ आठ ऐसी question 150 में से साथ आठ question ऐसी हैं जिसको tail देखी और tick लग गया हाना 23 question उस वीडियो के उस 30 question यह 31 question हो चुके हैं जो तुक्के से strategy से solve हो रहे हैं यह कब use करने हैं जब आपकी preparation low है time बहुत कम है फिर use कुरो 5 मिनट रह गए आपके 15 question पड़े हैं तो use कुरो content knowledge is almost zero और negligible जब 5-10% है remember three categories of long यह देख लेना है के clear long और vague long answer कौन सा है इसके regarding और कोई question आगा बाकी भी ABCD का भी आएगा opposition का भी आएगा चार-पांच यह नुकते हैं अगर time लगा तो उन पर analysis करके गुनानक देव university interest test का ही analysis करके naturally है वो काम आएंगे अगर आप अपनी reasoning से use करोगे so thank you